सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पे गूगल ओपन करना है। अब आप ये पीसी पे करो, लैपटॉप पे करो, प्रोसीजर सेम रहने वाली है, मोबाइल पे भी यही रहने वाला है। गूगल आपको ओपन करना है। गूगल ओपन करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे इंडसइंड Net Banking सर्च करना है। पहला ही ऑप्शन आपको यहाँ पे इंडसइंड डॉट कॉम का आएगा, या फिर आप directly IndusInd dot com search कर सकते हो। ये लिंक आपको सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे कंटिन्यू टू इंडस नेट के ऊपर आपको क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों हम आ जाएंगे मेन लॉगिन पेज के ऊपर। आपको आपका यूजर आईडी पासवर्ड एंटर करके साइन इन जो है कंप्लीट कर देना है। साइन इन मैं यहाँ पे जल्दी से कर देता हूँ, उसके बाद में आपको आगे की प्रोसीजर बता देता हूँ। यूजर आईडी पासवर्ड मैंने एंटर कर दिया है। साइन इन के ऊपर मैंने यहाँ पे क्लिक कर दिया है। जैसे ही आप साइन इन करोगे दोस्तों इस तरीके का इंटरफेस आपको आपके मोबाइल स्क्रीन के ऊपर देखने मिल जाएगा। अब लैपटॉप और पीसी के ऊपर ये पेज जो है ये थोड़े से बड़े साइज में आपको विजिबल हो जाएगा प्रॉपरली, बट मोबाइल में आप देख सकते हो यहाँ पे छोटा दिख रहा है, तो आपको जूम करना होगा। तो मैं आपको करके दिखा देता हूँ। जैसे ही मैं जूम करता हूँ दोस्तों आप देख सकते हो लेफ्ट हैंड साइड पे मल्टीपल ऑप्शंस आपको यहाँ पे विजिबल हो जाएंगे। जैसे कि इस तरीके से आप देख सकते हो मल्टीपल ऑप्शंस आपको है। आप आपके कैटेगरी के हिसाब से सर्च कर सकते हो, आपको कुछ भी सर्च करना है। अब स्टेटमेंट आपको चेक करना है दोस्तों, तो आप यहाँ पे सेविंग एंड करंट अकाउंट के ऊपर आपको टैप कर देना है। सेविंग एंड करंट अकाउंट मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर दिया दोस्तों। नेक्स्ट पेज पे हम आ जाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो मल्टीपल ऑप्शन आपको मिलते हैं। जूम करके दिखा देता हूँ। नेक्स्ट पेज पे आने के बाद दोस्तों यहाँ पे अकाउंट डिटेल्स हमें विजिबल हो जाएंगे, जैसे कि आपका अकाउंट नंबर है। यहाँ पे अगर मैं स्क्रॉल करता हूँ साइड में तो यहाँ पे आपका अकाउंट टाइप, आपका अकाउंट नेम और बैलेंस, जो भी सारी चीज़ें हैं अकाउंट रिलेटेड वो आप चेक कर सकते हो। उसके बाद में लेफ्ट हैंड साइड में जहाँ पे सारा मेन्यू सिस्टम है दोस्तों, यहाँ पे आपको सेविंग एंड अकाउंट्स के नीचे देख सकते हो आप स्टेटमेंट का ऑप्शन आपको मिलता है, तो वो सिलेक्ट कर लेना है आपको। उसमें आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे दोस्तों। नेक्स्ट पेज यहाँ पे आप देख सकते हो रिलोड हो चुका है, बट आप एडिशनली यहाँ पे चेकआउट कीजिएगा। स्टेटमेंट के नीचे आपको यहाँ पे तीन ऑप्शन मिलते हैं, एक मिनी स्टेटमेंट है, एक डाउनलोड स्टेटमेंट है और एक डाउनलोड मंथली स्टेटमेंट है। तो आप आपके हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हो। मिनी स्टेटमेंट डाउनलोड करने के लिए ये जो ऑलरेडी यहाँ पे आप देख सकते हो ये मिनी स्टेटमेंट ऑलरेडी यहाँ पे लोड हो चुका है। तो ये अगर आपको डाउनलोड करना होगा, डाउनलोड का ऑप्शन आपको नीचे मिल जाएगा। जूम करके दिखा देता हूँ, ये देखिए ये डाउनलोड का ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलता है। आपको स्पेसिफिक मंथ का डाउनलोड करना है दोस्तों, जैसे कि डाउनलोड मंथली स्टेटमेंट का ऑप्शन है वो आप सिलेक्ट कर सकते हो। आपको किसी पर्टिकुलर ईयर का डाउनलोड करना है या लास्ट थ्री मंथ्स का डाउनलोड करना है तो उसके लिए आपको डाउनलोड एडहॉक स्टेटमेंट के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप सिलेक्ट करते हो नेक्स्ट पेज के ऊपर आपको यहाँ पे ऑप्शंस मिल जाएंगे। सबसे पहले तो आपको आपका अकाउंट नंबर यहाँ पे सिलेक्ट करना है, कर देते हैं। अकाउंट नंबर सिलेक्ट करने के बाद आप बॉटम में देख सकते हो मल्टीपल ऑप्शन आपको मिलते हैं, मतलब मंथ का ऑप्शन आपको मिलता है, लास्ट मंथ का स्टेटमेंट डाउनलोड करना तो वो ऑप्शन है, लास्ट थ्री मंथ्स का डाउनलोड करना है तो वो ऑप्शन है, लास्ट ईयर का डाउनलोड करना है तो वो ऑप्शन है। अगर ये इन ऑप्शन में से आपको कोई भी एक ऑप्शन नहीं चाहिए तो आप यहाँ पे डायरेक्टली आपके हिसाब से डेट रेंज जो है वो सिलेक्ट कर सकते हो, जो कि कौन से डेट से किस डेट तक आपको यहाँ पे स्टेटमेंट डाउनलोड करना है वो आपको सिलेक्ट करना है और सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। अभी फिलहाल के लिए मैं आपको एग्जांपल के तौर पे लास्ट थ्री मंथ्स का यहाँ पे सिलेक्ट करके दिखा देता हूँ। जैसे मैंने लास्ट थ्री मंथ सिलेक्ट किया, लास्ट थ्री मंथ के जो स्टेटमेंट है वो यहाँ पे जनरेट हो जाएंगे। मुझे डाउनलोड अगर करना है तो यहाँ पे डाउनलोड एज पीडीएफ का ऑप्शन मिलता है, तो मैं उसके ऊपर क्लिक कर दूंगा।
और डाउनलोड होने के बाद दोस्तों आपको नोटिफिकेशन पैनल में मिल जाएगा या डायरेक्टली इस तरीके का पॉपअप मैसेज आ जाएगा। ड्राइव व्यू पीडीएफ के ऊपर आपको क्लिक करना है और इस तरीके से आप देख सकते हो आप आपका सारा लास्ट थ्री मंथ्स का स्टेटमेंट यहाँ पे चेकआउट कर पाओगे। तो दोस्तों यही सिंपल स्टेप्स है जो आपको भी फॉलो करना है अगर आपको IndusInd Net Banking Se Statement चेक करना है या फिर डाउनलोड करना है तो। बस यही था आज के इस वीडियो में। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।